नमस्कार दोस्तू केसे आप सब लोग आई हो उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में तो मेरा नाम ही विकेन और मैं मद्द पर्देश के खरकोन सब लोग करता हूं तो आज के स्वीडियो में हम बात करने वाले मद्द पर्देश के जिला मुप्याले से लगबख 32 किलोमेटर इस्तित ग्राम आसापूर की आसापूर गाउं में भव्य मंदिर उराज मान है मां आसापूरी का मंदिर का इतियास पांडो कालीन बताया जाता है यहां पांडो पुत्र आरदुन ने विद्याचल परवत पर तपस्या करके माता को प्रसन करके वर्दान प्राप्त किया था साथ ही मांडो के राजा आला उदल ने भी यहां तपस्या करके माता को प्रशन ने किया था सभी की आसाओं को पुरा करने वाली मा आसापूरी धाम में नवरात्री के दोरान रोजाना हजालो सद्दालू दर्चन के लिए पहुंचते हैं मंदीर ट्रस्ट किति लोग यादों ने कहा कि मा आसापूरी माता जी का ये मंदीर पांडो काली ने इसका उल्लेग महाभारत में भी मिलता है इसके साथ ही राजा मान दाता जी की ये कुल देवी भी है उनके वनसस आज भी आसापूर माता के पुजन के लिए आते हैं इसके अलाव पित्वी राज्ट ये चोहान सहीत मत पर्देश महाराष्ट गुजराज राजिस्तान के 28 गोत्र के लोग माता को कुल देवी की रूप में पुछते हैं पहले गुफा में विराज मान थी माता मंदिर में रखे शिलालेक्स के अनुसार पहले गुफा में विराज मान थी माता 800 साल पहले मंदिर का पहली बार जिन्नोदार वहाता उसके बाद उसकी बार 2012 में मंदिर को भव्य रूप प्रदान करने के लिए पुन्न जन सयोग राची से जिन्नोदार हुआ आज मंदिर भव्य रूप से इस्तापित है मंदिर में महासापुरी के अलावा महाकाली लक्षमी सरोसती साथ मात्रा देवी नवगर देवता श्री गणेश जी भगवान सीव और भेरो विराजमान है सभी आसाओं को पुरा करती है माता तीलो ग्यातों ने आगे कहा कि नाम के अनुरूप माता भव्य रूप के हर आसा पूरी करती है माता के मंदिर को भवे रूप प्रदान करने के लिए एक करोड़ बीस लाग सत्यसी अजार रुपे की लागत आई है मंदिर निर्मान में अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही वीडियो को जादा जादा सेर करें ताकि आने लोग भी इस मंदिर तक कौंस सके तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई